নমস্কাৰ, এটা খবৰ লৈ আহিছো। দেশবাসীক সম্বোধন কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। খন্তেক সময় পূৰ্বে দেশবাসীক সম্বোধন কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে আৰু কৰ'ণা কালত দেশবাসীক সপ্তমবাৰৰ বাবে সম্বোধন কৰিছে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। দেশবাসীক সম্বোধন প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ। কৰ'ণা কালত দেশবাসীক সপ্তমবাৰৰ বাবে সম্বোধন কৰিছে মোদীয়ে। লকডাউন গলেও ভাইৰাছ যোৱা নাই বুলি মন্তব্য কৰিছে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। দেশবাসীক আৰু অধিক কঠোৰ হবলৈ আহ্বান জনাইছে। আগশাৰীৰ দেশৰ তুলনাত ভাৰতত কৰ'ণা প্ৰতিৰোধ ভাৰত কৰ'ণা প্ৰতিৰোধত সফল হৈছে বুলি মন্তব্য কৰিছে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। কৰ'ণা টেষ্টিঙৰ বাবে দেশত দুহেজাৰ লেব টেষ্টিং সম্পন্ন কৰা হৈছে আৰু দেশত আৰোগ্যৰ হাৰ সন্তোষজনক, মৃত্যুৰ হাৰ হ্ৰাস হৈছে। পূৰ্বৰ তুলনাত দেশৰ মৃতকৰ সংখ্যা হ্ৰাস হৈছে। দেশৰ পৰিস্থিতি ক্ৰমে স্বাভাৱিক হ'ব ধৰিছে বুলি জনাইছে প্ৰধানমন্ত্ৰীগৰাকীয়ে। আৰু ভেকচিন নহালৈকে কৰ'ণাৰ সৈতে যুদ্ধ কৰিব লাগিব বুলি মন্তব্য কৰিছে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। কেইবাটাও কৰ'ণা ভেকচিনৰ পৰীক্ষা চলি আছে। ভাৰতত কেইবাটাও কৰ'ণা ভেকচিনৰ পৰীক্ষা ইতিমধ্যে চলাই থকা হৈছে। দেশৰ প্ৰতিজন ব্যক্তিয়ে পাব ভেকচিন। এক গুৰুত্বপূৰ্ণ মন্তব্য কৰিছে, দেশৰ প্ৰত্যেকজন নাগৰিকে ভেকচিন পাব। উৎসৱৰ সময়ত অধিক সতৰ্ক হবলৈ আহ্বান জনাইছে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। যিহেতু দুৰ্গা পূজা সমাগত, উৎসৱৰ সময়ত সতৰ্ক হবলৈ আহ্বান জনাইছে। সঘনাই হাত ধুবলৈ আৰু মাস্ক পিন্ধিবলৈ কৰজোৰে আহ্বান জনাইছে নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। এক গুৰুত্বপূৰ্ণ খবৰ জনাই আছো। খন্তেক সময় পূৰ্বে দেশবাসীক সম্বোধন কৰিছিল প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে আৰু কেইবাটাও গুৰুত্বপূৰ্ণ মন্তব্য কৰিছে প্ৰধানমন্ত্ৰী নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে। আৰু সেই ভাষণৰ কিছু দৃশ্য আপোনালোকলৈ আগবঢ়াইছো।
लेकिन हमें ये भूलना नहीं है कि लॉकडाउन भले चला गया हो, वायरस नहीं गया है। बीते सात आठ महीनों में प्रत्येक भारतीय के प्रयास से भारत आज जिस संभली हुई स्थिति में है, हमें उसे बिगड़ने नहीं देना है और अधिक सुधार करना है। आज देश में रिकवरी रेट अच्छी है, फैटेलिटी रेट कम है। भारत में जहां प्रति 10 लाख जनसंख्या पर करीब साढ़े पांच हजार लोगों को कोरोना हुआ है, वहीं अमेरिका और ब्राजील जैसे देशों में ये आंकड़ा पच्चीस हजार के करीब है।
भारत में प्रति 10 लाख लोगों में मृत्यु दर तिरासी, एटी थ्री है, जबकि अमेरिका, ब्राजील, स्पेन, ब्रिटेन जैसे अनेक देशों में ये आंकड़ा 600 के पार है। दुनिया के साधन संपन्न देशों की तुलना में भारत अपने ज्यादा से ज्यादा नागरिकों का जीवन बचाने में सफल हो रहा है। आज हमारे देश में कोरोना मरीजों के लिए 90 लाख से ज्यादा बेड्स की सुविधा उपलब्ध है। 12,000 क्वारंटाइन सेंटर्स है। कोरोना टेस्टिंग की करीब 2000 लैब्स काम कर रही है। देश में टेस्ट की संख्या जल्द ही 10 करोड़ के आंकड़े को पार कर जाएगी। कोविड महामारी के खिलाफ लड़ाई में टेस्ट की बढ़ती संख्या हमारी एक बड़ी ताकत रही है। सेवा परमो धर्म के मंत्र पर चलते हुए हमारे डॉक्टर, हमारे नर्सेज, हमारे हेल्थ वर्कर्स, हमारे सुरक्षाकर्मी और भी सेवा के भाव से काम करने वाले लोग इतनी बड़ी आबादी की निस्वार्थ सेवा कर रहे हैं। इन सभी प्रयासों के बीच ये समय लापरवाह होने का नहीं है। ये समय ये मान लेने का नहीं है कि कोरोना चला गया या फिर अब कोरोना से कोई खतरा नहीं है। हाल के दिनों में हम सबने बहुत सी तस्वीरें, वीडियो देखे हैं जिनमें साफ दिखता है कि कई लोगों ने अब सावधानी बरतना या तो बंद कर दिया है या बहुत ढिलाई ले आए हैं। ये बिल्कुल ठीक नहीं है। अगर आप लापरवाही बरत रहे हैं, बिना मास्क के बाहर निकल रहे हैं, तो आप अपने आप को, अपने परिवार को अपने परिवार के बच्चों को, बुजुर्गों को उतने ही बड़े संकट में डाल रहे हैं। आप ध्यान रखिए, आज अमेरिका हो या फिर यूरोप के दूसरे देश, इन देशों में कोरोना के मामले कम हो रहे थे, लेकिन अचानक से फिर से बढ़ने लगे हैं और चिंताजनक वृद्धि हो रही है। साथियों, संत कबीरदास जी ने कहा है, पक्की खेती देख के, पक्की खेती देख के गर्व किया किसान, अजहू जोला बहुत है, अजहू जोला बहुत है, घर आवे तब जान। अर्थात कई बार हम पक्की हुई फसल देखकर ही अति आत्मविश्वास से भर जाते हैं कि अब तो काम हो गया, लेकिन जब तक फसल घर न आ जाए तब तक काम पूरा नहीं मानना चाहिए। यही कबीरदास जी कह के गए हैं। यानी जब तक सफलता पूरी न मिल जाए लापरवाही नहीं करनी चाहिए। साथियों, जब तक इस महामारी की वैक्सीन नहीं आ जाती, हमें कोरोना से अपनी लड़ाई को रत्ती भर भी कमजोर नहीं पड़ने देना है।